जय श्री कृष्णा। GEETADHAMGURUKUL में फिर से आपका स्वागत। दिनांक पाँच एक दो हज़ार इक्कीस नए वर्ष में सब आप सब लोगों का स्वागत है। वैसे तो हमारे हिसाब से नया वर्ष चैत के महीने शुरू होता है, लेकिन फिर भी हमारे विदेशी नए वर्ष के हिसाब से ठीक है। और कक्षा सिक्स विषय हिंदी पाठ नंबर तेरह और पाठ का नाम है मैं सबसे छोटी हूँ, यानी कविता। क्या है? कविता। और कविता का लेखक कवि कौन है? कवि है सुमित्रा नंदन पंत। कौन है? सुमित्रा नंदन पंत। अब मैं इसको आपको कुछ शब्दार्थ, कठिन शब्द है जो मैं आपको दे रहा हूँ, उसके बाद में उसके प्रश्न उत्तर आपको करवा दिए जाएँगे। पहला है अंचल, आंचल। आंचल बोलते हैं कपड़े का, के कपड़े का छोर, जो कपड़े का पल्लू होता है ना, जो पीछे से पकड़ती है उसको। सदा यानी हमेशा, रोज। क्या होता है? हमेशा, रोजाना। क्या होता है? रोजाना। और हे मात, हे माता, मात से क्या बना है? माता। और कर होता है हाथ। क्या होता है? कर हाथ। सज्जित यानी सजाकर, सुंदर बनाकर। क्या? सजाकर, सुंदर बनाकर। गात यानी शरीर। क्या होता है? गात यानी शरीर। सुख देने, सुख देने वाली। क्या होता है? सुख देने वाली। स्नेह यानी प्यार, स्नेह। माता पिता के प्यार को क्या कहते हैं? स्नेह कहते हैं। दूसरा एक वर्ड और भी होता है वात्सल्य। वात्सल्य का मतलब ही माता पिता का प्यार होता है। नी इस पर है, इसका मतलब था बिना इच्छा के। क्या? बिना इच्छा के। और निर्भय निडर, बिना किसी डर के। और चंद्रोदय यानी चाँद का उगना। जब चाँद का उगना होता है उसको बोलते हैं चंद्रोदय। क्या बोलते हैं? चंद्रोदय। नेक्स्ट में कविता में प्रश्न देख लो, एक नंबर। कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना क्यों की गई है? क्योंकि कविता में सब छोटे होने की इसलिए कि कवि एक बच्चे के लिए लिखता है कि मैं हमेशा हमेशा क्या रहूँ, छोटी रहूँ। सबसे छोटी होने की कल्पना हमेशा माँ का साथ और उसका प्यार दुलार नहीं मिलता है। अगर बड़ी हो जाऊँगी तो उसका प्यार दुलार मुझे नहीं मिले, इसलिए मैं हमेशा माँ की गोद में ही रहना चाहती हूँ। पहला। दूसरा क्वेश्चन, कविता में ऐसी बड़ी, कविता में ऐसी बड़ी नहीं हूँ मैं क्यों कहा गया है कि क्या तुम भी हमेशा छोटे बने रहना पसंद करोगे? ऐसा इसमें पसंद किया गया है कि क्या तुम हमेशा छोटा, तो कविता में क्या है, बड़ी नहीं हूँ, इसलिए कहा गया है कि बड़ा होने पर बच्चे को माँ खिलौने देखकर बहला देती है, पर परियों की कहानी भी नहीं सुनाती है और प्यार भी कम हो जाता है। इस इन कारणों से हम भी हमेशा छोटा बना रहना ही पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर थ्री, आज से स्पष्ट करो। यानी <clears throat> ये जो हाथ पकड़कर फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, किसको माँ से कहती है, किससे कहती है? माँ। इस कविता में ये दिया गया है तो माँ से कहती है, कौन कहती है? बच्ची कहती है कि मैं बड़ी हो जाऊंगी, बड़ी होने पर तुम मुझे खिला पिलाकर और खिलौने देकर अपने आप खेलने के लिए छोड़ देती हो। क्या करती हो? बड़े तो अपना आप छोड़ने हो, तुम मेरा हाथ पकड़कर सदा घूमती फिरती भी नहीं हो। क्यों? कि मैं बड़ी हो जाऊँगी तो तुम मुझे दे दोगे। और हर समय हमारे साथ नहीं रहती हो। क्या है? हर समय हमारे साथ नहीं रहती हो। आगे प्रश्न नंबर चार। चार में अपने छुटपन में बचपन बच्चे अपनी माँ के बहुत करीब होते हैं। छोटेपन बचपन में सब छोटे होते हैं तब तो इस दुनिया में नज़दीक की कि कौन कौन सी स्थितियाँ बताई गई है। देखो इस कविता में बच्चे की माँ के गोद में सोना, उसके साथ घूमना, माँ के द्वारा बच्चे को नहलाना, धुलाना, खिलाना पिलाना, बच्चे को प्यार करना, उससे अपने आंचल यानी गोद में छाया में रहना और परियों की कहानियाँ सुनाना आदि नज़दीकियाँ स्थितियाँ बताई गई है, आदि स्थितियाँ बताई गई है। अब मैं आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न करवा रहा हूँ, छोटे क्वेश्चन ए बी सी दे और उसके बाद में और आ जाएंगे। तो बच्चे कहाँ पर सोना पसंद करती है? इसमें बिस्तर है, धरती है, माँ की गोदी में या माँ की बाहों में। तो छोटा बच्चा तो माँ की गोदी में सोना पसंद करेगा, इसमें आपको छः भरना है। बच्ची किसका हाथ नहीं छोड़ना चाहती है? बच्ची हमेशा अपनी माँ का हाथ छोड़ना नहीं चाहती है। सहेली है, सहेली है और बहन है और ठीक है ना, तो इनका हाथ पकड़े रखना नहीं चाहती है। ठीक है। और तुम पीछे छलकती है, बच्ची को कौन छलता है? बच्ची को कौन छलता है? तू पीछे छलकती है, बच्ची को कौन छलता है? पिता, सहेली, बहन या माँ? कौन छलता है? माँ। हर काम में इसके माँ आता है। कौन आता है? माँ। प्रश्न नंबर चार में खाली जगह दी हुई है, आपको तीन खाली जगह भरना है। इसमें दो ऑप्शन दिए हुए, एक ऑप्शन में से आपको राइट करना है। फिरूं सदा महा, तो इसमें उसके या तेरे, तो इसमें क्या आएगा? तो इससे तेरे आएगा, तेरे साथ। तेरा ने हूँ ने खोऊँ मैं सने, क्या प्यार, मैं सबसे छोटी हूँ। ठीक है। पांचवा प्रश्न है, मैं सबसे छोटी हूँ कविता की रचना किसने की थी? कवि सुमित्रा नंदन पंत ने। किसने की थी? उसने। मैं सबसे छोटी हूँ पंक्ति में शब्द किसके लिए आया है? छोटी बच्ची के लिए। किसके लिए आया है? छोटी बच्ची के लिए। बड़ी होकर बच्ची क्या नहीं होना चाहती? बच्ची बड़ी होकर माँ का आंचल का स्नेह यानी गोद का प्यार नहीं खोना चाहती। बच्ची माँ के आंचल में किस तरह रहना चाहती है? बच्ची माँ के आंचल में छाया, निस्पर्श, निर्भय और छिपी रहना चाहती, बिना डर के, किसी प्रकार का डर से छिपी रहना <coughs> चाहती है। बच्ची माँ से क्या शिकायत करती है? तुम हमें खिलौने से बेला कर परियों की कहानियाँ नहीं सुनाती हो। क्या करती है? तुम खिलौने से बेला कर मुझे परियों की कहानियाँ नहीं सुनाती हो। छोटी बच्ची माँ का हाथ कभी न छोड़ने की बात क्यों कहती है? क्योंकि वह मानती है कि बड़ी हो जाने पर माँ बेटी या अपनी संतान का हाथ नहीं पकड़ती, सदा साथ नहीं रहती है। क्या रहे? सदा साथ नहीं रहती है। सदा मतलब हमेशा। कहूँ दिखा दे चंद्रोदय, चंद्रमा चंद्र चंद्रमा उगना। पंक्ति का अर्थ क्या है? छोटी बच्ची अपनी माँ से कहती है कि हे माँ, मुझे रात में निकलता हुआ चाँद दिखा दो। क्या दिखा दो? निकलता हुआ चाँद दिखा दो, चंदा मामा के दर्शन करा दो। क्या करा दो? चंदा मामा के दर्शन। ऐसी बड़ी नहीं हूँ कि मैं तेरा संदेह खो खोऊं। मैं पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। इसमें बच्ची बड़ी होना चाहती है, परंतु वह इस बात से डरती है कि बड़ी होने पर माँ से वैसा प्यार दुलार नहीं मिलेगा जैसा बचपन में मिलता है। माँ का पहले वाला स्नेह प्यार खत्म हो जाएगा, पहले वाला प्यार खत्म हो जाएगा। जय श्री कृष्णा। GEETADHAMGURUKUL से सभी बच्चों को ये कॉपी में करना है अपने सवाल, और ज़्यादा से ज़्यादा याद करने की कोशिश करनी है जब तक हमारा विद्यालय।